पढ़ना है ना, वृत्त पढ़ना है। अ, क्लास नंबर ये थर्टी थ्री है, D E L E D, diploma in elementary education. क्या आप लोग जानते हैं वृत्त कौन से जानवर का नाम है भाई? हाँ, सर्कल क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी पढ़ना है। सर्कल क्या है, वृत्त क्या है, उस बिंदु के बिंदुपथ को, उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी स्थिर बिंदु से, जिसकी किसी स्थिर बिंदु से दूरी सदैव एक समान रहे, क्या रहे, सदैव एक समान रहे, उसे क्या कहते हैं, वृत्त कहते हैं। यानी उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी स्थिर बिंदु से दूरी सदैव एक समान रहे, उसे वृत्त कहते हैं। इसके बारे में संपूर्ण अध्ययन करना है, ठीक है। उस बिंदु के बिंदुपथ को जिसकी किसी निश्चित बिंदु से दूरी हमेशा क्या रहे, एक समान रहे। यानी ये जो सेंटर है, यहां से आप किसी भी तरफ को नापोगे हमेशा दूरी क्या आएगी, इक्वल आएगी। समझ में आ रहा है ना? तो आप लोग उम्मीद है कि वृत्त समझ गए होंगे, परिभाषा लिख लीजिए। इसमें मेन है जो मैं वो बता रहा हूं, समझिए साथियों। इस पॉइंट को हम लोग सी से प्रायः डिनोट करते हैं और इस सी को क्या बोलते हैं, केंद्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे, केंद्र बोलते हैं। यानी बीच में जो बिंदु होता है जहां पर एक प्रकार से प्रकार रख के ऐसे सर्कल को ड्रा करते हैं, उसे क्या बोलते हैं, सेंटर बोलते हैं। ओके। और इस सेंटर से इस परिधि यानी जो चारों तरफ ये खींचा गया है, इसको मिलाने वाली रेखा, अगर हम इसका नाम ए लिख दें तो जो ए सी है वो क्या है, त्रिज्या है। क्या है साथियों, त्रिज्या है, जिसे इंग्लिश में रेडियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं प्रिय साथियों, इसे रेडियस बोलते हैं। आप लोग मुझे बताओ कि एक वृत्त में कितनी रेडियस खींची जा सकती है, एक वृत्त में कितनी त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं? पहला ऑप्शन है केवल एक, दूसरा ऑप्शन है चार त्रिज्याएं, तीसरा ऑप्शन है तीन, और चौथा ऑप्शन है अनंत, बहुत सारी। कितनी बोलो? प्रिया कुमारी, ठीक है, बहुत अच्छे भाई। पंकज, अभिषेक कुशवाहा, चांदनी, आदित्य, ठीक है, बहुत अच्छे जिन्होंने जवाब दिया। तो साथियों एक वृत्त के अंदर हम लोग अनंत त्रिज्याएं खींच सकते हैं, इनफाइनाइट खींच सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है, ठीक है। अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं चारों तरफ को, चाहे जितनी खींचो, कोई गिनती नहीं होती है, ठीक है। और हाँ, अगर इसी सेंटर से यानी केंद्र से होते हुए वो रेखा सीधा सीधा अगले तरफ जाके छू जाए, टच कर जाए, मान लो अगर यहां पर हम बी लिख देते हैं, तो साथियों ये रेखा पूरा पूरा जो ए बी है बाबू, इसको क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं, जिसे इंग्लिश में डायमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डायमीटर बोलते हैं। त्रिज्या को इंग्लिश में रेडियस बोलते हैं, यानी ए सी इज रेडियस और A B is diameter and C is centre. समझ में आ रहा है ना? आ रहा है ना? लेकिन अगर कोई रेखा केंद्र को ना टच करे, ये ऐसे इसी में अपना कूदे फांदे, तब क्या होगा भैया? मान लो इसका नाम डी और ई हो गया, बताइए डी ई को क्या बोलेंगे? नाम बताओ क्या बोलेंगे इसे? हम लोग पढ़ रहे हैं सर्कल, वृत्त पढ़ रहे हैं ना। तो साथियों कोई रेखा जो केंद्र को टच ना करे, जैसे मैंने उधर दो खींचा है डी ई, और वैसे निकल जाए साइड से, तो उसे क्या बोलते हैं? कॉर्ड बोलते हैं, C H O R D, यानी हिंदी में इसे जीवा कहा जाता है। क्या कहते हैं? जीवा कहा जाता है। Ayushi Rajput, Annu Shukla, Prakash, status for you, Rachna, Dipendra, क्या बोलते हैं? जीवा बोलते हैं भैया। क्या बोलते हैं बाबू? जीवा बोलते हैं। तो डी ई क्या है? जीवा है, जिसे इंग्लिश में कॉर्ड बोलते हैं, लिख लेना, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है? ये आप पढ़ रहे हो सर्कल, वृत्त, तो वृत्त की ये थोड़ी थोड़ी बेसिक फंडामेंटल है, ठीक है। और जो ये चारों तरफ की बाउंड्री होती है ना भैया, ए बाबू राजा समझ लो थोड़ा सा ना यार, इसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं या फिर परिधि बोलते हैं। चारों तरफ की क्या बोलते हैं? परिधि बोलते हैं, सरकमफ्रेंस बोलते हैं, ठीक है। समझ में आया ना? ये तो थी इनकी बेसिक बातें, हाँ, जो मैंने आपको बता दिया। अब इनकी कुछ और भी विशेषताएं, क्योंकि आपको इन्हीं के बारे में आज पढ़ना है। विशेषताएं सही लिखा हूं ना? मैं सही तो लिखता हूं, लेकिन कभी-कभी गड़बड़ा जाता है। हिंदी बड़ी कठिन है, इसको ऐसे बोलते हैं, इंग्लिश में इसको प्रॉपर्टी बोलते हैं, प्रॉपर्टीज। ओके साथियों, विशेषताएं क्या होती हैं? इसे करेक्टरिस्टिक्स भी बोलते हैं, जो भी हो छोड़िए, हम लोग हिंदी में ही पढ़ेंगे। इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं बताइए, लिखिए, लिखिए, कॉपी पेन लेकर के, मैं लिखूंगा नहीं, लिखिए। नंबर एक लिखिए, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हमेशा बराबर होती हैं। एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हमेशा बराबर होती हैं।
लिख लिए। दूसरा लिखिए, वृत्त को सभी, वृत्त को सभी व्यास केंद्र पर समद्विभाजित करते हैं। वृत्त को सभी व्यास केंद्र पर समद्विभाजित करते हैं। यानी अगर इसमें से हम जीवा को हटा दें, इसमें से अगर हम जीवा को हटा दें तो ये वृत्त दो भाग में बंट जा रहा है, दो पार्ट में बंट जा रहा है। कौन कौन? एक तो ये ए बी हो गया और एक इधर वाला ए बी। यानी जैसे एक तरबूज है, बीच से काट दीजिए तो तरबूज आधा आधा हो जाता है ना, वैसे वृत्त को क्या करता है, जो व्यास होता है वो दो भाग में बांटता है बराबर बराबर। समझ में आ रहा है ना? हाँ, अरविंद चक्रवर्ती को पांच मिनट के लिए होल्ड कर दीजिए, बहुत छटपटा रहे हैं ये, इनको पांच मिनट होल्ड करिए। दूसरा, दूसरा हो गया ना, तीसरा लिखिए। पहला मैंने लिखवाया साथियों, एक ही वृत्त की सभी त्रिज्याएं आपस में बराबर होती हैं। दूसरा, वृत्त के जो सभी व्यास होते हैं, ऐसे बोल सकते हैं वृत्त के सभी व्यास वृत्त को दो बराबर बराबर, ओ सॉरी, वृत्त के सभी व्यास वृत्त को केंद्र पर दो बराबर बराबर भागों में बांटते हैं। ठीक है, अगला लिखिए, यदि दो वृत्त की त्रिज्याएं आपस में बराबर हैं, यदि दो वृत्त की त्रिज्याएं आपस में बराबर हैं तो दोनों वृत्त आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, तो दोनों वृत्त आपस में बराबर होंगे। चौथा नंबर लिखिए, बराबर वृत्तों की परिधि भी आपस में बराबर होती है। बराबर बराबर वृत्तों की परिधि यानी सरकमफ्रेंस भी आपस में इक्वल होती है। लिख लीजिए अगर आप वास्तव में पढ़ने वाले हैं तो, जरूरी है लिखना। ठीक है, ये वृत्त की क्या है, खासियत है। नहीं लिख पा रहे हैं तो वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से सुन लीजिए, वीडियो थोड़ा पीछे करेंगे फिर सुनाई पड़ेगा। वृत्त के भीतर, अगला लिखिए, वृत्त के भीतर किसी बिंदु से केंद्र की दूरी हमेशा त्रिज्या से कम होती है। वृत्त के भीतर किसी बिंदु से केंद्र की दूरी हमेशा त्रिज्या से कम होती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा इसमें ए सी त्रिज्या है, हाँ, अगर मैंने एक और खींच दिया ओ सी, तो ये भी क्या है, त्रिज्या है। लेकिन अगर वृत्त के भीतर हम कोई पॉइंट ले लेते हैं, मान लो यहाँ ले लिए, तो अगर हम इसको मिलाते हैं, मान लेते हैं इसका नाम हमने रख दिया ए जेड, सॉरी जेड रख दिया, तो साथियों जो सी और जेड है ना, इसकी दूरी, इसकी दूरी हमेशा ए बी या ओ सी या बी सी से कम होगी, यही कहा जा रहा था। समझ में आया ना? जैसे कोई और पॉइंट ले लेते हैं, यहां ले लेते हैं, मान लो इसको मैंने यहां मिला दिया, तब अगर इसका नाम मैंने वाई सी रख दिया, तो ये वाई सी की जो दूरी है, वाई सी की जो लंबाई है, वो हमेशा बी सी या ए बी से कम होगी, क्योंकि ये परिधि में टच नहीं कर रही, उसके थोड़ा पहले ही है। समझ में आया ना भाई? ये प्रिया कुमारी को ब्लॉक करिए, इनको पंकज की बड़ी फिक्र हो रही है, और पंकज को इनसे ज़्यादा मतलब और ज़्यादा फिक्र है, तो इनको लोग को हटाइए यहाँ से, क्योंकि पढ़ने दीजिए। हम्म, ये छोटे बच्चों की क्लास नहीं है, ये उन लोगों की क्लास है जो इस क्षेत्र में महारत हासिल कर चुके हैं, अब उनकी इच्छा नहीं इसमें और कुछ करने की, है ना। तो ऐसे इन लोगों को यहाँ से हटाइए, अभी ये लोग नादान हैं, अभी एक्सपर्ट नहीं हुए हैं। चलिए छठवां नंबर लिखिए, एक केंद्रीय, एक केंद्रीय वृत्त कभी आपस में काटते नहीं हैं, कभी आपस में काटते नहीं हैं। एक केंद्रीय वृत्त कभी आपस में काटते नहीं हैं। इसमें कुछ मैंने और भी चीजें लिख के रखा था लेकिन वो मिल नहीं रहा है। हो गया। एक वृत्त का केवल एक ही केंद्र होता है, सबसे बड़ी बात यह भी है, एक वृत्त का केवल एक ही केंद्र होता है, एक ही सेंटर होता है, एक से अधिक केंद्र वृत्त में नहीं होते हैं। समझ गए ना? ये था वृत्त की विशेषताएं जो मैंने लिखवा दिया सात आठ, आप लोगों ने उम्मीद है कि लिख लिया होगा। हम्म, ठीक है। अच्छा पंकज दो लोग हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, किसी को ब्लॉक नहीं किया जा रहा, लेकिन आप लोग बात मत करो, सिर्फ पढ़ाई करिए, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई। हम्म, क्योंकि वक्त जब बीत रहा है ना, जैसे जो लोग डीएलएड कर रहे हैं वो तो अक्सर 18 से 25 साल तक हो गए होंगे। आने वाले 2 से 3 साल में ना लोग ये नहीं पूछेंगे आपके कितने बॉयफ्रेंड हैं, कितने गर्लफ्रेंड हैं, कितने फ्रेंड हैं, ये पूछेंगे करते क्या हो, हम्म, करते क्या हो, कमाते कितना हो, क्या प्रोफेशन है आपका। तो क्या इसे मुंह बना लोगे, क्या करोगे, गिला के दिखा दोगे फोन करके, आवा आओ बाबू दिखाई तो का बोला बता है, क्या करोगे बताओ। तो इसलिए पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए।
बड़े अनुभव के साथ बोल रहा हूँ ये सब, आप समझ रहे होंगे। हम्म, तो क्या इसमें मैंने आपको व्यास बता दिया, त्रिज्या बता दिया, परिधि बता दिया, केंद्र बता दिया, मुझे तो नहीं लगता कि इसमें और कुछ बचा है। हो गया। और क्या है भाई इसमें? वृत्तखंड, परिकेंद्र, कुछ चीजें हैं जो यहाँ पर नहीं बताई जा सकती हैं, उनको गोला प्रकार पटरी पेंसिल से दिखाना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पे वो नहीं हो सकता है। हाँ, कुछ क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं, आ, क्योंकि मैंने इसमें कोई सूत्र नहीं बताया है। तो लिखिए, एक वृत्त की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास बताइए। एक वृत्त की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास बताइए। देखिए ये बातें छोटी-छोटी होंगी भले, क्वेश्चन बहुत छोटे-छोटे हैं, सूत्र बड़े छोटे-छोटे हैं, लेकिन ये आपको आना चाहिए, जरूरी है, ठीक है, आना चाहिए आपको। आ, कोई बताया? अनुपम मौर्य छः सेंटीमीटर, ठीक है, बहुत अच्छे, आ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ये एक सर्कल हो गया, मान लेता हूँ कि ये थ्री सेंटीमीटर है भैया, ये क्या है, थ्री सेंटीमीटर है। देखिए सिंपल सा बात है, मैंने अभी बताया है, बहुत दिन से बता रहा हूँ, बताते बताते बुढ़ाया गया, लेकिन आप लोग समझो तब ना। जो त्रिज्या होती है वो व्यास की आधी होती है ना, तो इसका एक सूत्र होता है, व्यास बराबर दो गुणा त्रिज्या। हम्म, अगर व्यास को d मान लिया जाए, त्रिज्या को r मान लिया जाए, तो d equal to into R, ये फार्मूला होता है। इसी का जस्ट उल्टा भी कर लीजिए, अगर r निकालना है तो d अपान टू हो जाएगा। ये सूत्र होता है इनकी त्रिज्या और त्रिज्या निकालने का, समझ रहे हो ना आप लोग। तो मैंने कहा था कि अगर त्रिज्या थ्री सेंटीमीटर दी गई है, आपको व्यास निकालने हैं तो आप डबल कर दीजिए, हो गया। हम्म, हो गया ना। लेकिन, लेकिन क्या है, अगर इसकी परिधि निकालना हो तो कौन कौन कर लेगा भाई? हम्म, अगर इसकी परिधि निकालनी है तो क्या आएगा? अच्छा इसकी परिधि निकाल के बताओ, सात रख लो इसको, त्रिज्या को सात सेंटीमीटर ले लीजिए, आप बताइए इसकी परिधि कितना आएगी। यानी सर्कमफ्रेंस निकालना है, मतलब ये पूरा पूरा निकालना है, ये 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 परिधि कितना आएगी, इसका तो कोनो का सूत्र वह नहीं याद हुए। सर्कमफ्रेंस कितना होता है? टू पाई आर होता है ना, टू पाई आर ना होता है ना। तो भाई सिंपल सा लगा दो टू पाई आर, हाँ सूत्र लगा दीजिए two pi R, two into pi का मान बाईस बटा सात, आर का मान सात। देखो मैंने अभी इसीलिए इसको बदल दिया था, ये कट जाएगा, फोर्टी फोर आएगा, फोर्टी फोर सेंटीमीटर। कितना आएगा? Forty four. अंजलि वर्मा, दीपेंद्र, ठीक है। अगर ये सिर्फ थ्री रह जाता तो क्या करते? तो यहाँ कटता नहीं बस, और क्या, और पाई का मान भी ना रखते फिर, यानी छः पाई आता। अगर इसको आर को तीन ले लिया जाए तो सिक्स पाई आता, ठीक है। अगर पाई का मान रख भी दोगे तो कटे वटे का तो है नहीं, कोनो मतलब निकलेगा नहीं। सबको समझ में आ रहा है ना? लेकिन आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं भाई, क्यों? मज़ा नहीं आ रही है? हम्म, कुछ शेर शायरी जो जोक चुटकुल्ला लेके आया करें का यहाँ, मज़ा भी आए बीच बीच में। सभी साथी फट से क्लास को लाइक कर दीजिए तुरंत, जल्दी करिए। इसमें ये जो भी थे वृत्त में लगभग हो गए। अब कुछ रचना वाले टॉपिक हैं जो यहाँ पर बिना औजार के नहीं हो सकते हैं, और वो औजार यहाँ पे दिख नहीं पाएगा क्योंकि ये कैमरा बड़ा दूर है। मतलब गोला प्रकार, पटरी, पेंसिल और ये सारी चीज़ें। इसका मैं आपको वीडियो दूंगा या कल के लाइव में दिखाऊंगा, कुछ व्यवस्था करूंगा, ठीक है। इसमें कुछ प्रमेय भी सिद्ध करवानी है, जैसे कि वृत्त के केंद्र को जीवा के मध्य बिंदु से मिलाने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है। सिद्ध कीजिए वृत्त की जो त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है, वगैरह वगैरह। हम्म तो जो सिंपल सी चीज़ें थी यहाँ पर बताने लायक, मुझे लगता है कि वो हो गए हैं। अच्छा ये बताइए, आयत के कोई गुण बताइए आप लोग। रेक्टेंगल की कोई प्रॉपर्टी याद है आपको? बोलिए, आयत के गुण कोई भी एक प्रॉपर्टी बताइए आप लोग, मैंने पढ़ाया है। आयत का कोई एक ऐसा गुण बताइए जिससे सिद्ध हो जाए कि वो आयत है। जैसे सब लोगों का कोई ना कोई गुण होता है ना, हाँ समझ रहे हो कि नहीं? कुछ लोगों का गुण होता है बाल वाल बड़े ढंग से बना के चलते हैं, हाँ, तो उनको कोई भी अगर पूछेगा बताओ बताओ किसके बारे में, अरे वही जो बलवा इसे इसे बना के चलता है या चलती है। मतलब अब कुछ ज़्यादा बोलेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए नहीं बोल रहे हैं, आप लोग समझ गए होंगे ना।
क्लास सही चल रहा है ना, फंस तो नहीं रहा वीडियो ना? ठीक है, मैंने पूछा कि आयत का कोई गुण बताइए, तो इसमें सबसे पहले जो जवाब आया है वो है फिजा खान का। इन्होंने कहा कि प्रत्येक कोण नब्बे का होता है। तीन सम एक सौ अस्सी, ये तीन सम एक सौ अस्सी का है भाई। और कोई एनीवन? प्रीति क्रिएशन, सामने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, बिल्कुल सही है। अनुपम जी बहुत अच्छे, अंजलि, रुचि और रचना, कॉमेडियन एम एस हाशमी। हर कोण नब्बे का नहीं होता, प्रत्येक कोण ऐसे बोल सकते हैं। हाँ ये भी सही है आपका, एवरी एंगल नाइन्टी का होता है, ठीक है। तो साथियों अगर हम बोलें मोटा मोटा आपने पूरा डीएलएड का किताब ये खत्म कर लिया। हाँ डीएलएड यानी btc का कोर्स आज से खत्म हो गया, बड़ी खुशी की बात है, मुझे पता भी नहीं था खत्म हो गया। तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर की जो क्लास है बत्तीस क्लास में सब खत्म हो गया है। अब डीपली इसमें रिवीजन करना है। हम्म किसी को अगर लग रहा है कि कोई चैप्टर छोड़ दिया गया जो आपको नहीं पढ़ाया गया तो बताइए। डीएलएड यानी btc प्रथम सेमेस्टर का मैथ का कोर्स खत्म हो गया है, लेकिन जाना नहीं खुशी मचा के कि जाओ चलो डांस करो कल से, अब तो खत्म होएगा, नहीं, अभी ये खत्म हुआ है, मतलब नॉर्मली खत्म हुआ कि कोई इल्जाम ना लगाए मेरा कोर्स नहीं खत्म हुआ। अब हम इसको गहराई से चाट डालेंगे पूरा एक तरफ से, समझ रहे हो ना, मतलब समझ रहे हो कि नहीं जो मैं कहना चाहता हूं। अभी इसको क्या करना है, खूब अच्छे से रिवाइज करना है, खूब अच्छे से इसको क्या करना है, रिवाइज करना है। जो जो चीजें मैंने रूल में पढ़ाया, छोटे छोटे क्वेश्चन, थोड़े थोड़े क्वेश्चन हुए हैं, उसमें क्या करने हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हल करने हैं, एक टाइप के, एक एक टाइप के खूब सारे क्वेश्चन हल करने हैं। डांस करना भी शुरू कर दिए कुछ लोग। चलो तो एक क्वेश्चन बताइए, संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है? संपूर्ण कोण मींस कंप्लीट एंगल कितने डिग्री का होता है? ए भाई डांस वांस मत करो, चलो बताओ पहले, पहले बताओ फिर कर लेना। चलो ए रुक जा रुक जा। हम्म। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटा न्यून कोण कितने डिग्री का होता है? अंजलि ये तो बहुत पहले बता दिया गया होगा अगर आपके चैप्टर में होगा तो। सबसे पहला जवाब आया है भाई इसमें आ, सुप्रिया का, आ, फिजा खान और पंकज, तीन लोग का नाम बोलूंगा बस बस बस। सबसे छोटा न्यून कोण कितने डिग्री का होता है? 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं, उसका नाम क्या है? रचना गलत है। सिंगल बॉय तुम्हारा भी गलत है बच्चा। और वंशिका ठीक है, सही है, लगभग सही है। चलो फिजा खान ठीक है।
सरिता, क्यों 45 से नीचे न्यून कोण नहीं होता है का? 180 अंश के कोण को क्या बोलते हैं? सबसे पहला इसका जो सही जवाब आया है, अ, 180 अंश के कोण को ऋजु कोण बोलते हैं, उनका नाम है दीपेंद्र। दीपेंद्र जी बहुत अच्छे, वेरी गुड दीपेंद्र जी बहुत अच्छे। ठीक है, ये आप लोगों ने पढ़ा है ना, पढ़ा है ना। एक एकदम छोटा सा क्वेश्चन बताइए, एकदम छोटा सा, इससे छोटा क्वेश्चन भगवान बना के गए ही नहीं, नहीं तो मैं वही बता देता। हाँ, वो ये है कि ये त्रिभुज है, लग तो रहा है त्रिभुज है, बाकी जो भी हो भगवान जाने, हाँ ईश्वर प्रभु जाने। चलो बताओ, अगर इसका एक एंगल 45 का है और एक एंगल मैं मान लेता हूं कि 75 का है, तो चाचा बताओ कि क्या होगा? सी नंबर कितने का होगा? पंकज, रवि कुमार, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, कितने का होगा? सोचिए और बताइए, कर लेंगे इसको भी। अच्छा ये रिवीजन है, हो रहा है, क्या हो रहा है? रिवीजन हो रहा है क्योंकि सब खत्म हो गया। भाई सिंगल बॉय तुम तो बड़ा अजीब टाइप का कमेंट कर रहे हो, खतरनाक टाइप का, लेकिन उत्तर तो गलत है। अनुपम का सही है, गौतम का गलत है, और सुप्रिया का सही है, माहिरा का सही है, रेखा का भी सही है, प्रियंका ठाकुर जी सही है। हम्म सही है, आप लोग सही दिशा में जा रहे हो। एक और बताइए, वन अपान फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो कितना परसेंट आएगा भैया बता दो ना राजा, चलो कितना आएगा? वन अपान फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो कितना परसेंट आएगा? दिमाग और कान खुला रखिए, हाँ। और जिन लोगों की क्लास के साथ साथ में गुपचुप वाली चैटिंग भी हो रही हो वो लोग उसको ना करें, बंद कर दें, क्योंकि मैंने देखा है, सुना है कि लोग पढ़ते भी रहते हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, बीच बीच में ऊपर से ऐसे नोटिफिकेशन आता रहता है, उसमें भी दिमाग जाता रहता है। तो इस दिमाग का उपयोग सही जगह करें, समझ रहे हैं ना? अभी थोड़ी देर के लिए, बाकी वही करना रात भर, कोई दिक्कत नहीं, हम नहीं मना करेंगे। तो इसका सबसे पहला सही जवाब अगर बात करें तो पंकज जी ने बताया था, लेकिन इन्होंने थोड़ा सा गड़बड़ किया था। दीपेंद्र ने बहुत अच्छे तरीके से बताया था, दीपेंद्र बहुत अच्छे, ट्वेंटी परसेंट आएगा ना। साथियों मैंने बताया था कि परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हमेशा क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीपल करते हैं, इसको हल करेंगे ऐसे तो बराबर कितना आएगा, बीस परसेंट। कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट।
कोई दिक्कत किसी को नहीं ना? अच्छा ठीक है, रिवीजन बहुत जरूरी है, याद रखना। अरे हम पढ़ते थे हम लोग ना, हमारे एक गुरुजी थे, प्रणाम उनको, गुरुजी हमारे बहुत हम लोग का बड़ा मजा लेते थे, कहते थे का हो फलाने याद होएगा, तो हम लोग कहते थे हाँ गुरुजी पढ़ सब लिए ही याद भी होएगा, लेकिन अब रिवीजन बाकी है, समझ रहे हो? तो क्या कहते थे, हाँ ये पेपर तक कहना रिवीजन बाकी है, और रिवीजन बाकी रह जाएगा, इसलिए क्या करिए, पढ़ने के तुरंत बाद रिवीजन करिए। ये नहीं कि रिवीजन बाकी है बाकी है बाकी है तो बाकी रह जाएगा, फिर कभी रिवीजन नहीं होने वाला है। और जब तक रिवीजन नहीं होगा तब तक क्या होगा, तब तक बातें क्लियर नहीं होंगी। जैसे होता नहीं कोई किसी को कुछ बोलता है तो क्या कहता है, हाँ का का क्या, समझ रहे हो कि नहीं? मतलब आदत होती कुछ लोगों की, सुन लेंगे फिर भी बोलेंगे क्या का, तो वो कंफर्म करते हैं तभी कुछ बोलते हैं। तो वैसे क्या इसमें भी कंफर्म करना है आपको। आगे एक और बताइए, अगर किसी परीक्षा का पूर्णांक 800 है, हम्म, और कोई उसमें से प्राप्तांक 680 नंबर पाता है तो कितना परसेंटेज है बताइए, कितना परसेंट है? पंकज आपका सही था, लेकिन आपने परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगाया था। पंकज, परसेंटेज का चिन्ह ना लगाने के कारण आपका गलत था। बताइए, जवाब दीजिए कितना आएगा? हम्म, बोलिए। ए भाई साहब, ये मैंने पढ़ाया था ना आपको, सीपी यानी क्रय मूल्य, किसी वस्तु का सीपी यानी क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है, एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस उसका नौ सौ रुपये है, तो ये बताओ परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा? पढ़ाया है ना मैंने इसको कि नहीं पढ़ाया है ना? हाँ पढ़ाया है ना, पढ़ाया है ना, हाँ बताओ। चलो बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। इसमें अगर मैं बात करूं आंसर देने वालों की कमी नहीं है, एक से एक खतरनाक वीर है इसमें। सबसे पहला जवाब लकी ने बताया है 85%, अन्नू बलियान ने भी वही बताया, लेकिन इन्होंने परसेंटेज नहीं लगाया, एक कदम और आगे हैं। पंकज ठाकुर बहुत अच्छे, ओ सॉरी प्रियंका, मतलब नाम एक जैसे है तो गड़बड़ हो जा रहा है। साथियों इसका परसेंटेज निकालने के लिए मैंने सूत्र बताया था आपको, प्राप्तांक को गुणा करना है 100 से, क्यों भैया यही है ना, पूर्णांक से भाग दे देना है। ए भाई रुक जाए एक मिनट, पूर्णांक 800 था, यही करना है ना, दो जीरो से दो जीरो गया, आठ से काटेंगे आठ छः अड़तालीस कट जाएगा, आठ अठाई चौंसठ, आठ पंचे चालीस। एट्टी फाइव परसेंट वालों का सही है। ये फार्मूला बताया था, जो प्राप्तांक है उसको सौ से गुणा करके पूर्णांक से भाग दे देते हैं, टोटल परसेंटेज आ जाता है। ठीक है, इसमें कितना परसेंट का प्रॉफिट है पहले तो ये जानो रे भैया कि प्रॉफिट है कितना, परसेंटेज बाद में निकालना। हाँ, अगर छोटा सा बच्चा है तो पहले वो उठ के बैठना सीखता है, पहले दौड़ने नहीं लगता है, है ना, पहले उठ के बैठना सीखता है, चिल्लाता है, कहाँ पहुँच करता है, उसके बाद बैठने लगता है। तो मम्मी उसको ले ले बाबा आजा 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 बाबू आजा आजा, उसको चलाती है धीरे धीरे, लद लद गिरता रहता गिरता रहता, फिर जाके चलता है, तब दौड़ता है, तब मार करता है, समझ रहे हो? तब ये व्हाट्सएप में जो कर रहे हो इसको करता है बाद में। तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है? तीन सौ का हो रहा है, क्योंकि खरीदा। ए भैया प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है इसमें यार? ये कहाँ जा रहे हैं दुनिया? ये सेलिंग सीपी यानी कॉस्ट प्राइस बारह सौ था, बेचा नौ सौ में बेचारा। ये प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस हो रहा भैया। बारह सौ रुपये में खरीदा था, नौ सौ रुपये में बेच रहा है। कितने में? नौ सौ रुपये में बेच रहा है, तो ये प्रॉफिट नहीं होगा, यहाँ पे लॉस हो रहा है। तीन सौ का ना, कितने का? तीन सौ का। तो क्या करेंगे, परसेंटेज हानि बराबर या लॉस बराबर लिखेंगे। तो हानि कितने की हो रही? तीन सौ की, गुणे सौ बटा कितने में खरीदा था? बारह सौ। जीरो से जीरो कट गया, इनको काट पीट दीजिए, ये कट जाएगा क्या? ट्वेंटी फाइव कौन बता रहा भाई, कट जाएगा क्या? बारह दूना चौबीस, बारह पंचे साठ। हाँ ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इतने सुंदर सुंदर बच्चे हो आप लोग कि मैं क्या कहूँ। चलो अच्छे हो, चलो ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया ना सभी को। आज टाइम नहीं बीत रहा है क्योंकि कोर्स खत्म हो गया, मैंने सोचा थोड़ा रिवीजन कर दूं तो चार टाइम बीत जाए, बंद करें, लेकिन ये खत्म नहीं हो रहा है। ज़िंदगी में पहली बार हुआ जब मैंने टाइम बिताने के लिए सोचा, नहीं तो ज़िंदगी में टाइम ना मेरे हाथों से इतना तेज भागता है कि मैं पकड़ता रह जाता हूँ। चलिए फिलहाल ये तो बात निकल गई ऐसे ही, बाकी टाइम बिताने की बात ही नहीं, बहुत सारा काम है अभी इसमें। आप लोग जानते हैं बिंदु क्या है? पॉइंट, व्हाट इज पॉइंट, मैंने पढ़ाया था बिंदु। इसकी परिभाषा अगर आ गया लिखने को, बिंदु क्या है तो क्या बताओगे आप? ये बिंदु बोल रहा हूं मतलब पॉइंट, बिंदु किसी का नाम नहीं, क्या है बताइए?
सोचिए और बताइए। भाई पीछे से कुछ गड़बड़ तो नहीं दिख रहा है? इधर घूमता हूँ तो मैं खुद नहीं देख पाता हूँ, पीछे घूमता हूँ तो आप लोग देख लेते होगे। कौशल्या मौर्य, गौतम, देखो भैया पढ़ने आए हो ना बाबू, तो पढ़ लीजिए, अच्छा काम करोगे तो खुद ही नाम होगा। हाँ, जहां से अनंत रेखाएं खींची जा सकें उसे बिंदु कहते हैं, और कोई जिसकी लंबाई नहीं होती है। ठीक है स्नेहा, अनुपम, नीलम यादव, किसी पेंसिल के नोक चिन्ह को बिंदु कहते हैं। नोक चिन्ह को मतलब आपका भी भावनाएं सही हैं जो आप कहना चाहती हैं, लेकिन ये थोड़ा सा और अच्छे से बताना चाहिए। हम्म, कई तरीके से आप कह सकते हैं। आ, अगर इसे हम विज्ञान की भाषा में देखें तो एक ऐसी आकृति जिसकी कोई परछाई नहीं होती, जिसका कोई मतलब समझ रहे हो, परछाई समझ रहे हो कि नहीं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसे? <clears throat> हाँ, बीमा नहीं होती, ऐसे भी बोल सकते हो। एक ऐसा चिन्ह जिसकी ना तो लंबाई होती, ना ऊंचाई होती है, ना मोटाई होती है, कुछ नहीं होता है, वो बिंदु कहलाता है, लेकिन फिर भी वो एक चिन्ह होता है। ठीक है, हाँ, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई ना हो। बहुत अच्छे, आप लोग समझ रहे हो, बस बोल नहीं पा रहे हो। मतलब कहते हैं ना मुँह में बा लेकिन निकलत ना बहरवा, ये दिक्कत यह है। परीक्षाओं में ही दिक्कत हो जात ना भाई, राहत है मुँह में लेकिन हथवा में ना आवत, लिखत ना बनत। फिर आके का कहते हैं, हे हे सुन रही हो, हमें सब आवत रहन लेकिन हम लिखिन ना पान, बस समझ रहे हो कि नहीं, मालूम सब रहन लेकिन लिख नहीं पाए। तो वही हाल है, ई ना होने पाए इसलिए रिवीजन कर लीजिए, इसलिए रिवीजन कर लीजिए जिससे ये ना कहना रहे हाँ सब आवत रहन लिख ना पाए। तो ये बताइए, तीन एक्स का स्क्वायर धन यक्स का स्क्वायर, क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है? क्या इन दोनों को जोड़ा जा सकता है कि नहीं? देखिए ये सजातीय पद हैं, सजातीय विजातीय मैंने बहुत अच्छे से बताया था आप लोगों को ना, बताया था कि जो लोग क्लास में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, कहीं आपस में साथ में काम काज करते हैं, तो ऐसे दो लोग जो जिनकी सोच पसंद, हाँ, और क्या बोलते हैं उसे, कार्य, एक्टिविटी, गुण प्रगुण, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अगर मैच खाती हैं तो उनमें फ्रेंडशिप हो जाती है, दोस्ती हो जाती है, और दोस्ती क्या होती है बाद में प्यार में बदल जाती है, है ना। तो ये एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको बेसिक वाली क्लास में पढ़ाया था शायद, अगर आपने देखा होगा तो। इन्हें यहाँ पे ज़्यादा हम डीपली नहीं बताने वाले हैं। अगर इनके चर यानी वेरिएबल्स इक्वल होते हैं और घात भी बराबर होती है तो ये सजातीय पद कहलाते हैं, है ना। घात बराबर होनी चाहिए और चर भी एक जैसे होने चाहिए तो सजातीय पद कहलाते हैं, है ना। तो ये घात भी बराबर है, चर पद भी बराबर है, इसलिए जुड़ जाएंगे। और जुड़ते कौन है, जुड़ते कौन है? ये घात वात सब देखने के लिए हैं। जैसे देखते नहीं हो नेता, अभी समय सबसे अच्छा एग्जाम्पल चुनाव का चल रहा है यूपी में, एक दूसरे पार्टी के प्रत्याशी जो है ना आपस में कभी लड़ाई नहीं करते हैं, उनके कार्यकर्ता मर कट जाते हैं, समझ रहे हो ना। अभी देखिए जिनकी सरकार बनेगी ना अगले मुख्यमंत्री उनको बधाई देंगे, समझ रहे हो कि नहीं। उनकी आपस में कभी लड़ाई नहीं होगी, ये लोग आपस में शादी ब्याह में भी जाएंगे, अपना इनका कभी दुश्मनी बैर नहीं होता है, इन लोग का एक गेम होता है भाई, हम तू खेला जाए, हाँ ये सब तो बेवकूफ़ हैं बीच में जो झंडा लेके घूम रहे हैं, समझ रहे हो कि नहीं। यानी उनकी कभी लड़ाई नहीं होती, उनका कभी बैर नहीं होता, केवल कार्यकर्ताओं में जंग होता है, गाली गलौच, यहाँ तक लोग अपने दोस्तों में लड़ाई झगड़ा कर लेते हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें जब जोड़ते हैं ना तो जो दिख रहा है वो नहीं जुड़ता है, जो दिख रहा है वो नहीं जुड़ता है। इसमें इनके गुणांक गुणांक जुड़ते हैं, बस कोफिशिएंट जुड़ते हैं, घात वही लगी रहती है, समझ रहे हो ना। यानी इसका गुणांक क्या तीन है, इसमें इसमें गुणांक क्या वन है, दिख नहीं रहा है, समझ रहे हो ना। तो ये तीन और एक कितना हो जाएगा चार, तो ये हो जाएगा चार एक्स का स्क्वायर। यानी गुणांक गुणांक आपस में जुड़ जाते हैं, कोफिशिएंट जुड़ जाते हैं, घातें वैसे लगी रहती हैं, चरपद वही रह जाते हैं। समझ में आया ना, आया समझ में कि नहीं? आ, इसको मैंने क्यों बताया, इसलिए बताया क्योंकि आपको थोड़ा सा ज्ञान हो सके। चलिए एक और बताइए, यक्स का पावर थ्री और वन अपान यक्स का पावर थ्री, ये कितना आएगा? है तो बड़ी छोटी छोटी बातें, लेकिन आपके सेमेस्टर सिलेबस में इससे ज़्यादा बड़ा पढ़ना भी नहीं, नहीं हजम नहीं होने वाला, फिर हाजमोला अलग से खाना पड़ेगा। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा छोटा काहे दे रहे हैं, तो इतना ही है क्योंकि पहला पहला सेमेस्टर है, हाँ पहली पहली बार है, तो इससे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। अच्छा एक बात ईमानदारी से बताना, दिल से बताना, कसम खा के ना बताना, वैसे बताना। अरे इतनी अच्छी बात नहीं पूछने जा रहा हूँ, बस मैं यही पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों को क्या इसका फार्मूला याद है? बताइए, याद है कि नहीं भाई?
क्या नाम है वो, हिमेश रेशमिया की हितेश, कुछ ऐसा कुछ कमेंट आ रहा है, ऐसे ही कुछ है कि अलग है। अरे वो काफ़ी पॉपुलर है भाई, गाने वाने में लोग देखते हैं, काफ़ी अच्छी तरह से सिंगिंग होती है। चलो अब लोग समझ गए होंगे। याद है, पक्का याद है? जैसे कहते नहीं वो लोग, हम तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं, हम तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं, कौन कहता है? आप समझ गए होंगे ना। लेकिन कह दो चलो उन्नीस का पहाड़ा सुनाओ, तब नहीं, इसको तो नहीं कर सकते, इसको तो नहीं कर सकते, बाकी सब कुछ कर सकते हैं। और वही बात वो क्या करता है, अगले पांच लोग से पहले भी बोल चुका होता है, लेकिन करता कभी नहीं। बोल चुका होता भी है और होती भी है, ऐसा मत समझना, इसमें होती ज़्यादा होता है, होता कम होता है। तो हाँ, ये फार्मूला मैं इसलिए दिया क्योंकि भैया इसका काम आगे लगेगा, ज़िंदगी में यूज होगा, इसको लिख लेना, ठीक है। तो लगभग मुझे लग रहा है कि हो गया ख़त्म। हाँ, चलते चलते एक और भी बात कर लेते हैं। ये बताइए, ध्यान देना, नहीं नहीं पागल नहीं कहते हैं, पागल हो जाते हैं। एक और मैं क्या बताने वाला हूँ, हम्म, पाँच के जी का, पाँच के जी का पाँच सौ ग्राम कितना प्रतिशत है? ये बड़ा खतरनाक क्वेश्चन है। पाँच के जी का पाँच सौ ग्राम कितना परसेंट है? देखो क्या कह रहा है, जीव डिलीट भी कर दिया, इतना अच्छा बात लिखा था फिर भी डिलीट कर दिया। कितना परसेंट है जरा सोचिए और बताइए। देखो भाई सिंपल सा बात है, ये थोड़ा अलग है, ये थोड़ा अलग है, ये थोड़ा धोखेबाज बेवफा टाइप का जिसे बोलते हैं, समझ रहे हो कि नहीं? अब आप कहोगे ये सब बातें काहे बोल रहे हो, कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बताऊंगा कभी, इधर सुनिए पहले। वो ये है कि इसका वास्तविक फेस अभी नहीं दिख रहा है, इसका नहीं दिख रहा है, समझ रहे हो ना? जैसे कोई कहता नहीं तो मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ लाऊंगा, अब वो चांद तारा कभी देखा भी नहीं है खुद से, छुआ तक नहीं, लाएगा कहाँ से? समझिए मैं कहना क्या चाहता हूँ। आइए, ये ग्राम में है, ये क्या केजी में है। पहले तो इनको एक ही राशि में बदलिए, एक ही राशि में बदलने के बाद ही आप कुछ कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना? जैसे है वैसे नहीं, इनका पहले रियल फेस दिखना चाहिए एक दूसरे को आमने सामने। कैसे हैं ये, आइए, ये पाँच के जी दिख रहा था ना, लेकिन ये वास्तव में पाँच हजार ग्राम है और ये कितना है, पाँच सौ ग्राम है। अब इनमें कंपेयर करना है, इनमें क्या करना है, कंपेयर करना है। देखो ये लोग संडे वाली बात जानने के लिए कितने उत्सुक हैं, किसी की इज्जत क्यों भाई सार्वजनिक करना चाहते हो? हाँ, और जिसकी प्रेम कहानी में बताने वाला था कहीं वो सुन के सुसाइड कर लिया तो क्या होगा बताओ? कहेगा अरे मेरी कहानी का तो प्रचार कर दिया इन्होंने। अब बताओ, पता चले वो दोनों परानी देख रहे हो कहानी तो, जिनमें ये हुआ है बात, दोनों देख रहे हैं तो क्या होगा? हमें तो जीने नहीं देंगे दोनों मिलके। बताएंगे लेकिन किसी बहाने से बताएंगे कभी कि वो लोग ना जान पाए कि मैंने बता दिया आप लोगों से। हाँ, और कोई बताना नहीं, अक्सर वो लोग हमारी क्लास देखते हैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ, चुप चुप के ही देखते हैं लेकिन देखते हैं। चलिए तो भैया इसका परसेंटेज निकालना, निकाल लेना, मैंने बताया बहुत बार, निकाल लोगे ना? 500 को गुणा कर देना है किससे, 100 से, और 5000 से भाग कर देना है। क्यों सही जा रहा है गलत? तीन जीरो कट जाएगा। क्यों भाई दस परसेंट तो आ रहा है, ये सब पच्चीस परसेंट कहाँ से बता रहे थे? दस परसेंट तो आ रहा है या पच्चीस परसेंट कहाँ से बता रहे थे? ये देखो क्या बोल रही, बहुत गाली देंगे। हाँ सही बात है, नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे, किसी की स्टोरी नहीं बताएंगे, बहुत गाली देंगे, सही बात है। चुप्पे से बताएंगे, कभी क्लास में बीच में बता देंगे, वो लोग जान नहीं पाएंगे। समझ में आया ना? देखिए सही भी है, ये दस परसेंट ही आएगा। आप पाँच हजार का दस परसेंट निकालो, पाँच सौ ही आएगा भाई। या फिर तुम ऐसे ले लो मोटा मोटा, पाँच सौ को दस से गुणा करो तभी तो पाँच हजार आएगा ना। ठीक है, ये बताइए तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कितनी होगी? तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी? गौतम जी ठीक है, बहुत अच्छा है, बहुत बहुत बधाई आपको कि आपने पहले बताया था। लेकिन भैया हो नाम के चक्कर में ना पड़ा करिए, एक्चुअली ना हमको दिखाई थोड़ा कम पड़ता है क्योंकि हमें दो तरफ एक साथ देखना पड़ता है, तो एक तरफ ही देख पाएंगे ना एक बार में। अच्छा आप लोग बताइए, पहाड़ा याद है आप सभी को? टेबल याद है? नाइनटीन सेवन जा कितना होगा बताइए? उन्नीस सत्ते कितना होगा? ये पहाड़े कुछ इस तरह से याद होने चाहिए क्योंकि जब हम लोग कैलकुलेशन करते हैं ना तो हम लोग गुणा भाग करने लगते हैं, दिमाग में रहना चाहिए खोपड़ी में। उन्नीस सत्ते कितना होगा? इसमें से उम्मीद है कि अधिकांश लोग को नहीं पता होगा, मुझे भी नहीं याद रहता था पहले, लेकिन अब पढ़ाते पढ़ाते ना अभ्यास हो गया। ठीक है, वन थर्टी थ्री, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उर्वशी वर्मा भाई, इनका कमेंट तो आज पहले दिन आ रहा है, इन्होंने दो चार दिन क्लास देखा उसके बाद ये मंगल ग्रह चली गई थी।
तो चला जाए फिर बंद करा जाए? अभी तो बहुत कुछ बचा है भैया, बंद काहे से करोगे ये बताइए। रोमन संख्या, रोमन संख्या यल, कैपिटल यल, ये किसका मान है? ये किसका मान है? यानी कि दशमलव संख्या पद्धति में इसका वैल्यू कितना होगा? जैसे इसका वी का पांच होता है, वैसे यल का कितना होगा? कितना होगा भाई बोलो ना। गौतम जी आप कहिए तो मैं आपके नाम का कल से बोर्ड लगा के आऊंगा यहाँ पे। हाँ, जो भी देखेगा तुम्हें ही को नाम बोलेगा बस। इसमें सबसे पहला जवाब अगर किसी ने दिया है तो उनका नाम है अंकित पांडे। बहुत अच्छे Ankit ji, very good very good. अभी गौतम बाद में रोएंगे, मेरा नाम तो ना ही बोले। ठीक है, रोमन संख्या में अगर हम आगे बात करें, भाई नाराज मत होना, प्यार से बोल रहा हूँ यार, गुस्सा ना नहीं, चलो वैसे भी सब नाराज ही चल रहे हैं। हम्म, सौ, हंड्रेड, हंड्रेड, इसको रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे, किससे लिखेंगे बताइए, किससे लिखेंगे? नहीं इंसल्ट की बात नहीं, मैं ऐसे बोला कि यहाँ कम से कम जागते रहें आप लोग, सोए नहीं। और आप लोग क्लास को जब लाइव रहे तभी देखा करें, बाद में मैं क्लास देखने नहीं दूंगा, कल से हटा दूंगा। आप जब लाइव मैं पढ़ाता हूँ आप लोग आया करिए, टाइम निकाल के आइए। मैं अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के आया हूँ पढ़ाने, आप लोग भी छोड़ दो कुछ देर के लिए, हाँ फिर चले जाना उसी में। चलो हाँ, तो ये थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे? इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे बोलिए, जल्दी करिए। देखिए अभ्यास प्रश्न में मुझे लग रहा है मजा आ रही है क्योंकि, अ, संख्या बढ़ रही है, जैसे जैसे रात बीत रही वैसे वैसे संख्या बढ़ रही है। क्या बात है भाई। चलो एक और बताओ, अगर मैं, अ, रोमन अंक में ये पचास को ऐसे स्मॉल एल से लिखूं तो क्या ये सही है? क्या ये सही है, हाँ या नहीं बोलिए, यस या नो। आमिर, प्रियंका ठाकुर, रेखा, आयुषी, काय को मुंह बना रही हो? आवाज काफी लेट में जा रही है, आप वीडियो थोड़ा सा आगे भगा लीजिए, सही हो जाएगा। मुझे लग रहा है थोड़ा फंस रहा होगा।
देखिए इसके सपोर्ट में कितने लोग हैं? अनुपम मौर्य ने कहा नहीं, आ, दीपिका नहीं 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 नहीं। अरे ये कौन हाँ बोल रहा है? पंकज। अरे पंकजवा देखा सुधरा नहीं। अभी एक बार मैं बोला तो फिर कहेंगे कि हमको ऐसा काहे बोलते हैं, सब नहीं बोल रहे हैं। अरे कम से कम देख ही देखा बोल दो, नहीं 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 नहीं। वो भेड़ देखे हो, एक ठीक कुआं में कूदती ना सब कूद जाती, तो इंसान भी वही करते हैं, लेकिन आप तो अलग लग रहे हो, वैसे अच्छा है। नहीं ये गलत है, लेकिन अगर सब दुनिया सही रास्ते पे ही जा रही है, हाँ कहेंगे अब सब लोग कहीं जाते हैं तो कपड़ा पहन के जाते हैं, तो हम कुछ अलग दिखेंगे, हम कपड़ा पहनेंगे ही नहीं तो क्या होगा, तो तुम गड़बड़ हो गए ना, समझ रहे हो ना। तो ऐसा नहीं, अगर सारी दुनिया सही रास्ते पे ही जा रही तो हमको भी उसी रास्ते पे जाना चाहिए, अगर दूसरा ऑप्शन ना हो तो। तो वैसे यहाँ पर है क्योंकि ये आंसर जो है गलत है। रोमन अंक में कभी भी स्मॉल लेटर नहीं लिखा जाता है, हमेशा कैपिटल लेटर ही लिखा जाता है, समझ रहे हैं ना, हमेशा कैपिटल लेटर लिखा जाता है, स्मॉल लेटर में लिखा हुआ रोमन अंक गलत माना जाता है। तो एक और बताइए, हम्म, ए और बी, ये अंडर रूट थर्टी सेवन है, ये अंडर रूट थर्टी सिक्स है, इसमें से कौन रेशनल नंबर है यानी परिमेय संख्या है? इसमें कौन रेशनल नंबर है यानी परिमेय संख्या है, ए या बी? शोभित कुमार निवेदन है, निवेदन है, धैर्य बना के रखिए, सब्र बना के रखिए और क्लास देख लीजिए। प्रिया कुमारी कह रही ए, पंकज कह रहे हैं बी। प्रिया कुमारी अभी तुम ही बात कर रही थी ना, तभी तुम्हारी बुद्धि उधर चली गई है, तुम्हारा गलत है बाकी सबका सही है। प्रियंका ठाकुर, गौतम पटेल, चांदनी यादव, सौरभ और सुमित माली, नेहा गुप्ता, रचना, पूर्णिमा द्विवेदी, वंशिका। ठीक है भैया, वो मैंने बताया था कि कोई भी नंबर रेशनल नंबर होगी, पहले तो उसका वास्तविक फेस देखेंगे, चेहरा, हाँ अगर ढंक रखा है तो पहले खोल के देखेंगे वो है वही है कौन और है, समझ रहे हो। फिर डिफाइड करेंगे वो रेशनल नंबर है या नहीं है। कैसे? चेहरा खोलने का मतलब क्या है, इस पे वर्गमूल लगा है, अभी हम इस पे कुछ भी नहीं कह सकते ये रेशनल है कि नहीं है, ये परिमेय है या नहीं है। पहले उसको वर्गमूल निकालने की कोशिश करेंगे, उसको हटाएंगे चिन्ह, तब एकदम जब क्लियर सिग्नल मिलेगा तब बोलेंगे ये रेशनल है कि नहीं है। तो भैया हो इसमें से तो वर्गमूल का चिन्ह हटेगा नहीं, इसमें से चिन्ह हटेगा नहीं क्योंकि इसका कंप्लीटली वर्गमूल नहीं निकल सकता है, निकलेगा जोर जबरदस्ती करने से वो भी दशमलव में आएगा, समझ रहे हो ना, पॉइंट में आएगा, कंप्लीटली एक पूर्ण वर्ग संख्या वो है ही नहीं। इसका निकल जाएगा, सिक्स आएगा।
कितना आएगा? सिक्स आएगा। तो ये बी वाला क्या है? रेफनल नंबर होगी या इरेफनल होगी? ए वाला क्या है? इरेफनल। समझ में आया ना? आया ना समझ में? ये बताइए, समझिए, जैसे हमने तीस लिखा तो तीस को हम ऐसे लिख सकते हैं तीन बार एक्स एक्स, तो क्या चालीस को हम चार बार एक्स एक्स लिख सकते हैं? यस या नो? और अगर नो तो क्यों? बोलिए यस या नो, और अगर नो तो क्यों? सौरभ, सुप्रिया, ए भाई मजा ना ले तू लोग, हाँ मजा ज्यादा नहीं, बस थोड़ा थोड़ा, इतना मजा लो कि नींद ना आए बस, समझ रहे हो कि नहीं? पता है जब पहले हम लोग पढ़ते थे हाई स्कूल में तो बड़ा रात में नींद आती थी, तो उपाय पूछते थे सबसे कि भाई नींद ना आए इसके लिए क्या करें, तो कोई बताता था कि रात की मिर्चा रखे रखा कर खा लिया कर, जब खूब नींद आवे ना, खूब खतरनाक कड़वा वाला। और एक लोग बताए थे भैया पान खा लियो कर, पान का पत्ता, समझ रहे हो ना? एक दिन ला के रखे थे पापा, उस दिन बहुत मारे थे, अबे ससुरा पानो खाएगा हाई स्कूल ऐसे, हाँ समझ रहे हो कि नहीं? तो नींद अगर आए ना तो सबसे अच्छा उपाय है मिर्चा रखे रहो, एक अच्छा सा कड़वा सा मतलब, और उसको एक काम दबाए खाओ कस के कि मतलब पूरा असर कर दे, और फिर देखो कुछ देर तो नींद नहीं आएगी, कुछ देर नींद नहीं आएगी, पक्का है। मैं पान के पत्ते की सिर्फ बात किया, उसमें और कोई मटेरियल नहीं होता था, सिर्फ पत्ता, ओनली पत्ता पत्ता। देखिए जो लोग बता रहे थे ठीक है, अच्छा है, ये गलत है, ऐसा नहीं हो सकता। इसका नियम क्या है, रोमन अंक में बताया गया है कि कोई भी लेटर को तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है, ठीक है, कोई भी लेटर को तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है, ये रोमन अंक में नियम होता है बस। बाकी इनका तीन बार हो गया तो इनका चार बार हो सकता था, लेकिन ऐसा नहीं है। समझ में आया ना? अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो ये बताओ, ईमानदारी से बताना। हम्म, पाँच हजार पच्चीस, पाँच हजार पच्चीस को कैसे लिखेंगे गिनती में बताओ, ईमानदारी से बताना। ये पच्चीस हो सकता है गलत मैं लिखा हूं हिंदी में, चलो बताओ। पाँच हजार पच्चीस को आप लोग अंकों में लिख के बताओ, सही लिख देता हूं, नहीं लोग इसी का स्क्रीनशॉट लेके शेयर करने लगेंगे। पच्चीस बताइए, कैसे लिखेंगे? आयुषी, प्रिया कुमारी, गौतम, अनुपम, दीपेंद्र, बड़े खतरनाक हो यार आप लोग, लिख तो ले रहे हो भाई। हाँ ये देखो सुपरिवा का लिख रही चौबीस, ये लोग खुद ही अपना नाम रखा है। ठीक है, तो ये हो गया, समझ में आना सभी को। लेकिन इसमें एक मैं कुछ और खतरनाक चीज पूछने वाला हूं कि आप लोग ना लिख पाओ। अच्छा चलो बताओ, आ, दो लाख सत्तर लिख के दिखाओ। चलो दो लाख सत्तर, दो लाख सत्तर कैसे लिखेंगे? ए भाई चुप रहो, अब ज्यादा बातचीत नहीं। दो लाख सत्तर कैसे लिखेंगे? देखिए ये अंकों शब्दों वाला है इसलिए लिखवा रहा हूँ, बाकी ये मैं कोई खेल नहीं खेल रहा हूँ। बोलो दो लाख सत्तर। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें कुल कितने अंक रहेंगे। हाँ भाई, लाख में कितने शून्य होते हैं? कुछ लोग क्या करते हैं गाँव में, हाँ बहुत पढ़े यार, बड़ा मास्टर बना तो बतावा एक लाख में क्या जीरो, तो तुम लगे खोपड़ी खजवाने, कहेंगे चला हटा बहुत जान लें। इसमें सबसे पहला अगर किसी का जवाब आया है तो उनका नाम है पंकज कुमार। पंकज के बाद में रेखा जी हैं, रेखा के बाद लकी। इन्होंने तीन ठी शून्य लगाया फिर सत्तर लिखा है। ठीक है, कोशिश किया आपने। अधिकांश लोग तो अभी खोपड़ी खजुआ रहे हैं, कुछ लोग नाकी में उंगली डाल लिए हैं, नहीं याद आ रहा है। ठीक है, पहला बात तो एक लाख में पाँच जीरो होता है, तो हम लोग को अपना क्षेत्रफल बनाना है ऐसे पाँच जीरो वाला। हमें लिखना क्या था, दो लाख सत्तर ना, दो लाख सत्तर लास्ट में सत्तर बोला जा रहा है तो लास्ट में सत्तर कर दीजिए, बाकी किसी को मत छुइए, हो गया। समझ में आया ना? आया ना समझ में? तो मुझे लग रहा है कि आज का क्लास ख़त्म कर देना चाहिए, आ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, रिवीजन भी हो गया, बहुत सारा कोर्स आपका ख़त्म हो गया, मैंने पहले ही बता दिया है। अब अगर हम किसी दूसरे सेमेस्टर का मैथ शुरू कर देंगे ना तो रोना नहीं कोई, हाँ लड़ाई ना करना, गरियाना तो बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो यूट्यूब पर मैंने बत्तीस क्लास में डीएलएड का फर्स्ट सेमेस्टर का पूरा मैथ का कोर्स ख़त्म कर दिया, लेकिन निवेदन है कि कोई भी कोर्स को डाउनलोड नहीं करेगा, कहीं चुरा के रखेगा नहीं, ऑनलाइन यूट्यूब पे आके देखेगा और लाइक करेगा जब भी देखेगा और दोस्तों को शेयर करेगा, ठीक है। ये विनम्र निवेदन है आप लोगों से, करिएगा और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है वो प्रत्येक रात नौ से दस हमारे साथ लाइव आ सकते हैं और उन्हें मैथ में हम बिल्कुल जीरो से लेकर के हीरो बना देंगे, समझ रहे हो कि नहीं? गधा से घोड़ा बना देंगे, स्पीड में दौड़ने वाला। बुरा नहीं मानना, मतलब समझना मेरा तात्पर्य, मैं कहना क्या चाहता हूँ, ठीक है।
हाँ रिवीजन हो जाएगा, ठीक है ठीक है ठीक है, रिवीजन हो जाएगा। प्लेलिस्ट में सारी क्लासें हैं। अच्छा, इसमें से कितने लोग कोई और सेमेस्टर का मैथ चाहते हैं? कितने लोग कोई और सेमेस्टर का मैथ चाहते हैं, जैसे सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर या फोर, कुछ और? कौन सा सेमेस्टर चाहिए बताइए। अंजना कुमारी, मोहम्मद खालिद, लकी, चांदनी, सुप्रिया। तो ठीक।